कब दोस्तों कि यह दिख रहे हैं ओटोमैटिक गॉल्टेज अस्टेवलाइजर यह एक कर भीक है और एक उद्ची इसमें सप्लाई देता हूं करें इसका इंड पूट गॉल्टेज देखिए 200 बोल्टेज अ पूट गॉल्टेज देखिए 300 ब्लस जा रहा है जो यह करण हुआ है इसके करण आप देख रहे हैं यह टांसपोर्म होगे इसका इसका इंडिकेटर है और यह आपका बोल्टेज मीटर है और यह देख रहे हैं तीन जो लगा हुआ है यह अपका रीले है अटमेटिक में तीन रीले होता है किसी केसी में चार भी होता है इसमें से यह टांसपरमार से यह वार लिख ला हुआ है और यहां पर देख रहे हैं यह अटो कट बोल्ड लागा हुआ होता है यह है इसका अटो कट बोल्ड लागे जाता है अगल ट्रांसफरमर से जो अठाटार अठाटार बोल्ड अठाटार जिरो अठाटार का जो बोल्ड लिए जाता है और दूसरा जो एक रिले ओपरेट करने के लिए ट्रांसपरमर लगा हुआ है यह है को अधिना लिए ट्रांसफरमर लगा हुआ है इसका आट पॉर्ट नहीं दे रहा है यह ट्रांसफरमर खराब हो गया है और इसके कारण ओर इसका बोर्ड भी इस प्रम्जिस्टर लगा हुआ हुआ अगर ज्यादा बोल्टेज हुआ तो यह घृट ले जाए जुन कर देंस वोल्टेज फिक्स होगा तो आप नहीं चाहिए कि तीन तो बोल्टेजी ते रहा है कि इसे बोल्टेज में चल गाये तो ने हुआ तो आप एच्पी का मोटर था लोग वोल्टेज परेवो चल जाता था तिंचार घंटा मैंने टेस्ट भी जाता चला कर रेगलर ले जैसे पानी मला गया इस चांसपर्म में चल रहा था मोटर जला दिया दिवारा फिर से बनाया तो पता चला कि इसका यह इस्टबलाइजर ही ख़़ा है तो इसमें अभी इसका अटोकट बोर्ड चेंज होगा और यह एक ट्रांसपर्मर है 909 अब जो यह ट्रांसपर्मर है बोर्ड के लिए बोर्ड सप्लाइज के लिए रहता है तो यह जाए ठीक हो जाएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले नहीं नहीं स्टैप की वीडियो पाने के लिए थैंक्यू बड़ी मच्छ